हेलो दोस्तों, आज के जो हमारा चैप्टर है वो है एनवायरमेंटल साइंस से पर्यावरण का अध्ययन का परिचय एवं उसके महत्व के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। क्या होता है पर्यावरण और हम इसका अध्ययन क्यों करते हैं? 21वीं सदी की शुरुआत में ही पूरी दुनिया के सामने पर्यावरण से जुड़ी कई चुनौतियां सामने आ गई थी, जिसके कारण ये एक गंभीर विषय बन चुका था, क्योंकि पर्यावरण की सुरक्षा तब भी संभव है जब लोग उसके प्रति जागरूक हों। अब बात करते हैं पर्यावरण कहते किसे हैं। देखो, हमारे आसपास के वातावरण को पर्यावरण कहा जाता है, यानी हमारे आसपास के वातावरण मिलकर पर्यावरण का निर्माण करते हैं। अब बात करते हैं कि पर्यावरण के अध्ययन करना क्यों ज़रूरी है, पर्यावरण का अध्ययन करते कैसे हैं। तो इसमें सबसे पहले आता है पर्यावरण पर्यावरण का जो अध्ययन है वो एक बहुशास्त्रीय प्रकृति का विषय है, मतलब एक बहुत गहरा विषय है और इसका अध्ययन करना आसान भी नहीं होता। पिछले कुछ समय में इसका विकास विज्ञान के विषय के रूप में हुआ है। पर्यावरण अध्ययन के अंतर्गत हम किन किन विषयों का अध्ययन करते हैं? देखो, पर्यावरण विषय, पर्यावरण के अध्ययन के अंतर्गत हम विज्ञान, सामाजिक अध्ययन, सामायिक अध्ययन, जीव विज्ञान, भूविज्ञान, रासायनिक शास्त्र, भौतिक शास्त्र, समाजशास्त्र, स्वास्थ्य, मानव शास्त्र, अर्थशास्त्र, सांख्यिकी, कंप्यूटर, दर्शन शास्त्र, इन सभी चीज़ों का अध्ययन करते हैं। अब बात करें अगर इनके महत्व की, तो देखो, पर्यावरण का समय समय से बहुत महत्व है। हम सभी अपने दैनिक कार्यक्रम में जहाँ हम दिन भर जितने भी काम करते हैं, हम उनके लिए पर्यावरण पर ही निर्भर हैं। या यहाँ तक कि आज हमने पर्यावरण को इतना नुकसान पहुँचाया है जिससे ग्लोबल वार्मिंग, ओजोन परत की क्षति और जंगल हैं जो वो कम होते जा रहे हैं, पर्यावरण को ह्रास होते जा रहा है, मिट्टी पर बुरा प्रभाव पड़ रहा है, जल पे बुरा प्रभाव पड़ रहा है, वायु पे बुरा प्रभाव पड़ रहा है और पर्यावरण को हमने ख़त्म करने के लिए कोई भी कसर नहीं छोड़ी, जबकि हमारे पूरे जीने का आधार यही पर्यावरण है। पर्यावरण को हम एक जटिल संरचना के रूप में देखते हैं या पर्यावरण को एक जटिल संरचना मानी जाती है, क्योंकि यह अलग-अलग वातावरणों से मिलकर बना होता है। इसमें कई प्रकार की मानव निर्मित संस्कृति तथा अलग-अलग चीज़ें शामिल है। यही कारण है कि पर्यावरण को एक जटिल संरचना कहते हैं। इसके बाद हमारा अगला टॉपिक आता है पर्यावरण और उसके घटक के बारे में, कि पर्यावरण क्या है ये तो हम जान गए, लेकिन इसके घटक कौन-कौन से हैं। देखो, इसके घटक को मुख्यतः हमने दो भागों में बांट रखा है, भौतिक पर्यावरण तथा जैविक पर्यावरण। ध्यान से समझना इसको। देखो, भौतिक पर्यावरण के अंदर तीन चीज़ें आती हैं, स्थलमंडल पर्यावरण, वायुमंडल पर्यावरण, जलमंडल पर्यावरण। जबकि जो हमारा दूसरा पर्यावरण है वो है जैविक पर्यावरण। इसके अंतर्गत दो चीज़ें आती हैं, वनस्पति पर्यावरण तथा जंतु पर्यावरण। तो इस चैप्टर में हम यही वायुमंडल तथा उसकी संरचना, जलमंडल, स्थलमंडल और जैवमंडल के बारे में विस्तार से पढ़ेंगे। पहला जो हमारा टॉपिक आता है वो है वायुमंडल और उसकी संरचना। देखो, पृथ्वी के चारों ओर एक गैसीय आवरण है, यानी पृथ्वी के चारों ओर एक गैस का आवरण सा बना हुआ है जिसे हम वायुमंडल कहते हैं।
इसको देखो, इसको आसान भाषा में और समझ सकते हैं। पृथ्वी के पृथ्वी, जो पृथ्वी है वो अन्य मंडलों की तरह ही वायुमंडल भी जैव अजैव कारकों के लिए महत्वपूर्ण माना जाता है। हमारे आसपास ना एक गैस का आवरण यानी एक चादर सी बनी हुई है जिसे हम वायुमंडल कहते हैं, और इस पृथ्वी जो है वो भी वायुमंडल की तरह जैव और अजैव कारकों के महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। देखो, वायुमंडल पृथ्वी पर जीवन के लिए एक अनिवार्य तत्व है, क्योंकि आज हम सारे के सारे वायु पर डिपेंड है। अगर हम सांस ही नहीं लेंगे तो ज़िंदा कैसे रहेंगे। तो ये वायुमंडल में विभिन्न प्रकार की गैसें होती है, जलवाष्प होता है, धूल के कण होते हैं, और इन्हीं गैसों से हम अब सांस भी लेते हैं, पौधे भी अपना खाना बनाते हैं और सारे इन गैसों पर ज़िंदा है। इसलिए वायुमंडल को एक महत्वपूर्ण तत्व के रूप में माना जाता है। पृथ्वी ज़मीन से ऊंचाई बढ़ने के साथ साथ वायुमंडल की सघनता कम होती जाती है। ज़मीन से लगभग 100 किलोमीटर की ऊंचाई पर कर्मन रेखा मानी जाती है, यानी ज़मीन से लगभग 100 किलोमीटर अगर आप ऊपर जाओ तो वो एक रेखा सी होती है जिसे कर्मन रेखा कहते हैं। यही रेखा वायुमंडल के बाह्य अंतरिक्ष को हमें इनसे अलग करती है। अब बात करते हैं क्षोभ मंडल की। जैसे कि आप सब चित्र में देख सकते हैं, पृथ्वी की जो सबसे पहली परत ऊपर आती है वो है क्षोभ मंडल। क्षोभ मंडल में ऊंचाई बढ़ने के साथ साथ तापमान में भी कमी आती है। तापमान में कमी आती जाती है और ये 6.5 डिग्री की दर से होता है। और ऊंचाई बढ़ने पर तापमान के घटने की प्रक्रिया पर्यावरण ह्रास दर के रूप में जानी जाती है। यानी जैसे जैसे हम ऊंचाई पर जाते जाते हैं पर्यावरण की ह्रास दर बढ़ती जाती है, तापमान कम होते जाता है। ध्रुवों पर क्षोभ मंडल का तापमान माइनस फिफ्टी फाइव डिग्री सेल्सियस नीचे चला जाता है। यानी जैसे जैसे हम ऊपर जाते जाते हैं, ध्रुव की तरफ बढ़ते जाते हैं और तापमान उतना ही क्या करते रह जाता है, गिरते जाता है। और जैसे ही हम क्षोभ मंडल के ध्रुवों पर पहुंचते हैं इसका तापमान माइनस फिफ्टी फाइव डिग्री सेल्सियस तक चला जाता है। अब जरा चित्र में इसके ऊपर देखो, जो इसकी दूसरी परत है वह है समताप मंडल। देखो, वायुमंडल की दूसरी जो परत होती है उसे हम समताप मंडल कहते हैं, या क्षोभ मंडल की समीप बिंदु यानी उसके जस्ट ऊपर वाली बिंदु होती है, और यह लगभग 50 किलोमीटर की ऊंचाई पे पाया जाता है। वायुमंडल का यह स्तर लगभग तेज हवाओं के साथ बिल्कुल साफ रहता है। वायुमंडल में ऊंचाई भरते समय समताप मंडल में जब जब जैसे जैसे उड़ान भरते हैं तो पहले 25 किलोमीटर की ऊंचाई तक तापमान बिल्कुल स्थिर रहता है, यानी तापमान ज़रा भी नहीं बढ़ता। लेकिन उसके बाद जैसे जैसे हम ऊपर जाते जाते हैं तापमान में वृद्धि होती जाती है। अब ज़रा चित्र में देखो, तीसरी जो परत है जिसे हम मेजिस्फीयर मेजिस्फीयर कहते हैं, ये जो परत है यह ज़मीन के 50 किलोमीटर से 80 किलोमीटर की ऊंचाई तक पाया जाता है। इसको हिंदी में हम मध्य मंडल भी कहते हैं। चित्र में मध्य मंडल लिखा हुआ है, तो जो तीसरी परत है मध्य मंडल, ये पृथ्वी से लगभग 50 किलोमीटर से 80 किलोमीटर तक की ऊंचाई पर पाया जाता है।
यहाँ पे तरंगे पाई जाती हैं। तो इस प्रकार हमने देखा कि वायुमंडल की गैसों का एक जो वायुमंडल है वो पूरी गैसों का एक अनावरण यानी एक चादर की तरह बना हुआ है और ये पृथ्वी पर जीवन के लिए बहुत ही अनिवार्य है। अब जाके हमारा इसका जो लास्ट परत आता है बाह्य मंडल, ये इस पृथ्वी के सबसे ऊपरी परत माने जाते हैं और इसके बाद अंतरिक्ष जो होता है वो शुरू हो जाता है। अब हम अपने अगले टॉपिक की बात करेंगे जो है जलमंडल। जलमंडल पृथ्वी पर पाए जाने वाला पूरे जल में लगभग 97% जो जल है वो समुद्री जल होता है। यह समुद्री जल खारा होता है, इसलिए हम इसको पी नहीं सकते। यही नहीं, ध्रुवीय बर्फ़, ग्लेशियर बर्फ़ और तथा अन्य कई पानी, ये सारे कुल पानियों का केवल दो परसेंट है। भूजल जो जल का केवल 0.63 परसेंट है। वायुमंडल में उपस्थित जल पृथ्वी पर उपस्थित कुल जल का 0.001 परसेंट है। यही नहीं, पृथ्वी के इकहत्तर परसेंट क्षेत्रफल पर जल पाया जाता है। पृथ्वी पर जल की प्रचुरता इतनी है, यानी पृथ्वी पर इतना सारा जल है, इसलिए पृथ्वी को नीला ग्रह कहा जाता है, क्योंकि अंतरिक्ष से पृथ्वी नीली दिखती है। अब बात करते हैं महासागरीय जल की। महासागरीय जो जल होता है इसका मुख्य भाग ये आपस में एक दूसरे से, जितने भी महासागर हैं ना, ये आपस में एक दूसरे से जुड़े होते हैं। बड़े से छोटे के क्रम में पृथ्वी में कुल पांच महासागर इस प्रकार पाए जाते हैं। पहला है प्रशांत महासागर, दूसरा है अटलांटिक महासागर, तीसरा है हिंद महासागर, चौथा है दक्षिण महासागर तथा पांचवा है आर्कटिक महासागर, आर्कटिक महासागर। ठीक है, प्रशांत महासागर पृथ्वी के एक तिहाई भाग में फैला हुआ है, इसलिए इसको सबसे बड़ा महासागर कहा जाता है। हमारे जो पृथ्वी है उसमें जल मंडल में जल चक्र चलता जाता है, यानी जैसे आप सब चित्र में देख सकते हो कैसे समुद्र का पानी भाप बन के उड़ रहा है, वाष्पीकरण हो रहा है उसका, फिर वो ऊपर जाके संघनन हो रहा है, मतलब जम रहा है और बादल का रूप ले रहा है, वो फिर से बारिश के रूप में धरती पर आ रहा है। तो ये चक्र चलते जाता है जिसको हम जल चक्र के रूप में जानते हैं। तो दोस्तों अब हमारा अगला टॉपिक आता है स्थल मंडल के बारे में। क्या है स्थल मंडल? पृथ्वी की सबसे ऊपरी परत को स्थल मंडल कहते हैं। इस परत की जो मोटाई है वो 30 से 40 किलोमीटर की मोटाई है। पृथ्वी का व्यास 12,700 किलोमीटर है। हम जैसे जैसे पृथ्वी की गहराई में जाते जाते हैं ना, तापमान और दबाव बढ़ते जाता है। यही कारण है कि पृथ्वी के सबसे भीतरी परत जिसे कोर्ड का कोर्ड कहते हैं, उसका व्यास लगभग 7000 किलोमीटर है। इससे भीतरी कोरड तथा बाह्य कोरड में विभाजित किया जा सकता है।
यही नहीं, पृथ्वी का मध्य भाग जिसे प्रवार या मेंटल कहा जाता है, यह लगभग उनतीस सौ किलोमीटर मोटा है। मेंटल के ऊपरी परत को एस्थेनोस्फीयर कहा जाता है। इसकी जो सबसे मेंटल जो होता है, उसकी जो सबसे ऊपरी परत होती है ना, उसे एस्थेनोस्फीयर कहा जाता है। पृथ्वी के सबसे बाह्य भाग को भूपर्पटी कहा जाता है। ये याद रखना है, पेपर में पूछता है। पृथ्वी के सबसे बाह्य भाग को क्या कहते हैं, तो उसको भूपर्पटी कहा जाता है। भूपर्पटी जो होती है यह आंतरिक भाग या सागरीय भाग की मोटाई से पाँच से दस किलोमीटर ही है। हम स्थल मंडल को जीवन का केंद्र मानते हैं, क्योंकि अगर जीवन कहीं संभव है तो वो स्थल मंडल पर ही है। स्थल मंडल पर ही वायुमंडल जलमंडल के संयोग से जीवन संभव हो पाया है। स्थल मंडल पर ही जल पाया जाता है और वायु पाया जाता है, यही कारण है यहाँ पे जीवन संभव है। सारे के सारे भूदृश्य जैसे सागर, पर्वत, झील, नदी, ये सारे स्थल मंडल पे ही पाए जाते हैं। यही कारण है कि स्थल मंडल की उपयोगिता हमारे जीवन में इतनी प्रमुख है। अब हमारा अगला जो topic आता है वो है लास्ट जैव मंडल, बायोस्फीयर। क्या होता है जैव मंडल? देखो, स्थल मंडल, वायुमंडल तथा जलमंडल वह क्षेत्र है जहाँ जीवन पाया जाता है और ये सारे मिलकर जैव मंडल का निर्माण करते हैं। जैसे आप सब चित्र में देख सकते हो, देखो सारे पहले जलमंडल, वायुमंडल, स्थलमंडल, ये सारे मिलकर जीवन को संभव बनाते हैं और यही सब मिलकर जैव मंडल का निर्माण कहते हैं। जैव मंडल ऐसी जगह है जहाँ जीवधारी का जीवन का आधार है, मतलब जीवधारी हम लोग, हम सब यहाँ जहाँ यहाँ पे रहते हैं, ये हमारे जीवन का आधार बना हुआ है जैव मंडल। इसको चित्र के माध्यम से आप आसानी से समझ सकते हो। देखो किस तरह स्थलमंडल, जलमंडल और वायुमंडल मिलकर जैव मंडल का निर्माण कर रहे हैं। अधिकांश जो जीव होते हैं ना, वो ज़मीन पर या फिर ज़मीन से कुछ किलोमीटर नीचे या फिर ज़मीन से कुछ किलोमीटर ऊपर पाए जाते हैं, ठीक है। तो इसी के आगे हम इसको पढ़ते हैं जैवमंडल में महासागर। देखो महासागर के तल की गहराई में आप जितने भी गहराई में जाते जाओ, लगभग सागरों के में अधिकांश 200 मीटर गहराई में अगर आप जाओ तो वहाँ पर भी कुछ जीव पाए जाते हैं। ये सारे के सारे जैवमंडल का आधार हैं, क्योंकि वहाँ पे भी ऑक्सीजन, प्रकाश, तापमान होता है और वो उन्हीं के अनुसार अपने आप को ढालते हैं। जैसे ऊँट रेगिस्तान में पाया जाता है तो मछलियाँ पानी में पाई जाती हैं, तो सबका अपना अपना आधार होता है। तो ये सारे मिलके क्या करते हैं, जैव मंडल का निर्माण करते हैं। तो पृथ्वी का वह भाग जो जीवित प्राणी एवं पेड़ पौधे के पेड़ पौधे को रहने के योग्य बनाता है, इसे हम जैव मंडल भी कह सकते हैं या इसको हम इकोस्फेयर भी कहते हैं। इकोस्फेयर, इकोस्फेयर का मतलब क्या है कि ऐसी जगह जहाँ पे पेड़ पौधे, जीव जंतु आसानी से अपने जीवन को जी सकें। तो दोस्तों इसी के साथ हमारा आज का topic जो है वो समाप्त होता है। वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें तथा अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर करें।